AppanmanoranjaN। नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है चैनल AppanmanorajaN पर। क्या आपने भी sahara india में धन निवेश किया था? अपने धन वापसी को लेकर आप मायूस हो चुके थे, निराश हो चुके थे? तो भाई अब आपके निराशाओं के बादल छंट चुके हैं, आपके धन वापसी का रास्ता साफ हो चुका है। अभी हाल ही में माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने एक पोर्टल लॉन्च किया CRCS, जिस पे सही तरीके से आवेदन करके आप अपनी धनराशि अपने खाते में वापस पा सकते हैं। मगर याद रहे, आपकी जरा सी भी चूक, जरा सी भी गलती आपके धनराशि के वापसी पे ग्रहण लगा सकता है। अपनी धनराशि वापस पाने के लिए सबसे पहले आपको सही तरीके से ऑनलाइन आवेदन करना पड़ेगा। सही तरीके से आवेदन कैसे करें, तो चलिए सीखते हैं आज के इस वीडियो में। तो आइए चलें कंप्यूटर के स्क्रीन पे। गूगल सर्च में हम लिखेंगे C R C S dot G O V dot in. वैसे CRCS लिखते ही इसका लिंक आपको नीचे दिखने लगेगा। दोस्तों, तो ये रहा central register of cooperative societies यानी CRCS refund portal का लिंक। अब यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। ये देखिए, क्लिक करते ही अगले पेज पे हम आ चुके हैं। यहाँ पे क्लिक करके हम जमाकर्ता का पंजीकरण कर लेंगे। उसके बाद जमाकर्ता लॉगिन करेंगे। उसके बाद आगे ये पढ़ना हो तो पढ़ सकते हैं, माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश, आवेदन कैसे करें वगैरह वगैरह आप पढ़ सकते हैं। जमाकर्ता पंजीकरण पर क्लिक करते ही आपको नया पेज मिला। इस पेज में सबसे ऊपर देखिए, आपको आधार का, जी हाँ, आधार का आखिरी का चार डिजिट, चार अंक डालना है। और हाँ, ये देखिए, यहाँ पर आपको अपना टेन डिजिट का, दस अंकों का मोबाइल नंबर डालना है जो आधार से लिंक्ड हो। आधार के आखिरी का चार नंबर डाल दिया, यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दिया, यहाँ पे ओटीपी प्राप्त करें क्लिक किया। थोड़ा सा वेट करेंगे, टाइम लग सकता है, प्रतीक्षा करिए। यहाँ पे नीचे आप ओटीपी डालेंगे, ये ओटीपी आ गया, हमने ओटीपी डाल दिया। ओटीपी सत्यापित करें, क्लिक कर दिया। इस बॉक्स को चेक करेंगे और मैं सहमत हूँ, क्लिक कर दिया। यहाँ पे नियम शर्तों को पढ़ लेंगे, फिर अगला पे क्लिक करेंगे। अब इस पेज पे यहाँ पे पूरा आधार नंबर, जी हाँ, पूरा आधार नंबर डालना है। ये फटाफट आधार नंबर हमने डाल दिया। उसके बाद ये देखिए, यहाँ पे ओटीपी प्राप्त करें, इसको क्लिक करेंगे, क्लिक कर दिया। इस मैसेज का मतलब है आपका मोबाइल नंबर आधार से लिंक नहीं है, पहले मोबाइल नंबर आधार से लिंक करवा लें। और देखिए यहाँ पे जैसे ही हमने लिंक्ड मोबाइल वाला आधार नंबर डाला तो हमें एक ऐसा इंटरफेस मिला। यहाँ पे फिर से हमें लिंक्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी प्राप्त हुआ, ओटीपी डाल दिया, ओटीपी सत्यापित करें, थोड़ी सी प्रतीक्षा करें।
ये देखिए, हमें एक फिर से नया इंटरफेस मिल गया। ये रहा खाताधारी का डिटेल। सबसे ऊपर पूरा नाम, उसके बाद जन्म की तारीख, उसके नीचे पिता पति का नाम, और यहाँ पे देखिए, यहाँ लिखा है आधार सीडेड बैंक। जो आपका आधार से लिंक है वही बैंक अकाउंट यहाँ पे डिटेक्ट करेगा। ये नीचे देखिए ईमेल, ये वैकल्पिक है, आप चाहे तो डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। अब यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे, अगला पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक कर दिया। ये देखिए, हमें फिर से एक नया पेज मिल गया। यहाँ पे सोसाइटी सेलेक्ट करेंगे। सबसे पहले है Sahara credit cooperative society limited, उसके नीचे हमारा India credit cooperative society limited, उसके नीचे है Saharian universal multipurpose society limited और सबसे नीचे stars multipurpose cooperative society limited. आप पासबुक पे, सर्टिफिकेट पे देखकर इसे सेलेक्ट कर लें। ये देखिए, इस कॉलम में आपको भरना है सदस्यता संख्या यानी मेंबरशिप नंबर। आप अपने डॉक्यूमेंट में देखकर ये आसानी से फिल कर सकते हैं। देखिए, जितनी भी जानकारियां आपको यहाँ पे भरनी है, फिल करनी है, वो सारी की सारी जानकारियां डॉक्यूमेंट में होती हैं। अब यहाँ पे डालेंगे खाता संख्या, अकाउंट नंबर, ये डाल दिया हमने अकाउंट नंबर। फिर नीचे रसीद संख्या, रिसिप्ट नंबर, यहाँ पे हम रसीद संख्या यानी रिसिप्ट नंबर भरेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पे रसीद संख्या डाल दिया, भर दिया। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नीचे ये है प्रमाण पत्र पासबुक नंबर। यहाँ पे जिनके पास पासबुक नंबर है वो डालें, जिनके पास सर्टिफिकेट है वो नंबर डालें, ठीक है। उसके बाद ये नंबर डाल दिया हमने। देखिए, जिस तारीख में आपने खाता खुलवाया था, सहारा में अकाउंट खुलवाया था, वही तारीख यहाँ पे डालेंगे। मतलब मैच्योरिटी वाली तारीख नहीं डालेंगे, जिस दिन आपने खाता खुलवाया था, खाता ओपन किया था, वही तारीख डालेंगे। अब यहाँ पे देखिए, आपको भरना है डिपॉजिटेड अमाउंट यानी जमा योगदान राशि। जो रुपए, जो पैसे, जो धनराशि अपने सहारा में जमा किए वही डालेंगे। ये देखिए, यहाँ पे आपको वो डॉक्यूमेंट्स जिसकी डिटेल्स आपने ऊपर भरे हैं वही सबमिट करना है। देखिए, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है किस फॉर्मेट में आपको डालना है, उस फॉर्मेट में आपको अपने डॉक्यूमेंट को बना लेना है। ध्यान रखें, आपके डॉक्यूमेंट का फाइल जो बनेगा उसकी साइज़ 200 के बी से कम होनी चाहिए। देखिए, कभी-कभी क्या होता है, J P E G, P N G तो शो करता है यहाँ पे, लेकिन अगर आपने पी डी एफ बनाया तो वो शो नहीं करेगा, यहाँ पे नहीं दिखेगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और ऑल फाइल्स को सेलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए, दिखने लगा। फिर यहाँ से ओपन किया, ये देखिए हमारा डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड हो चुका है। इसे हम स्क्रॉल करके ऊपर नीचे चेक कर सकते हैं कि ठीक ठाक अपलोड हुआ कि नहीं हुआ। ये देखिए, यहाँ पे लिखा है दावा जोड़ें। दावा जोड़े पर क्लिक करेंगे तब ही हमारा ऊपर का सारा डिटेल्स नीचे ऐड होगा। जब तक हम इस पर क्लिक नहीं करेंगे हमारा डिटेल्स ऐड नहीं होगा। अब देखिए, यहाँ पे हम दावा जोड़ें पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही क्या होता है कि ये हमें एक और नया इंटरफेस दे देगा। ये देखिए, नया इंटरफेस मिल गया। और यहाँ पे ये नीचे देखिए, जो डिटेल्स आपने ऊपर भरे थे वो सारे डिटेल्स यहाँ पे दावा जोड़े में क्लिक करने के बाद आ चुके हैं।
यहाँ पे आप चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ऊपर में पहले की तरह ही आपको इंटरफेस मिल गया है। जो भी डॉक्यूमेंट है उसका सारा डिटेल्स, सारी जानकारियाँ आप नीचे यहाँ पे भर दीजिए और सारा भरने के बाद डॉक्यूमेंट भी यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। उसके बाद नीचे फिर से दावा जोड़ें, इसको क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस तरह से हमें इंटरफेस प्राप्त होगा। आप जितने भी दावे जोड़ते जाएंगे नीचे ये बढ़ता जाएगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच जुड़ चुके हैं। ये तो आपको दिखाने के लिए मैंने बता दिया है, आप चाहें तो कितने भी दावे जोड़ सकते हैं। अब इसके बाद हम अगला पे क्लिक करते हैं। ये क्लिक कर दिया, नया इंटरफेस मिल गया हमें। अब यहाँ पे देखिए दावा अनुरोध पत्र जनरेट करें, इसको क्लिक कर दिया। फिर से हमें एक नया पेज मिल गया। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर्म डाउनलोड करें। ध्यान दीजिए, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो उससे पहले सोच लें कि आपने जो जानकारियाँ भरी हैं वो सारी की सारी सही हैं, उसके बाद ही आगे बढ़ें, अन्यथा यहाँ क्लिक करने के बाद आप कोई भी सुधार नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे क्लिक किया, आगे बढ़ते हैं। ये देखिए हमें एक फॉर्म मिल गया है। इस फॉर्म को हम क्या करेंगे, प्रिंट कर लेंगे, चाहे तो डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको दो फॉर्म मिलेंगे। पहले फॉर्म पे निवेशक की फोटो चिपकानी है और क्रॉस साइन होगा, आधा साइन पेपर पे आधा फोटो पे। और दूसरे फॉर्म पे निवेशक का साइन होगा, मोबाइल नंबर डाला जाएगा और स्थान। ये सब कुछ करने के बाद फिर से आप इस फॉर्म को स्कैन कर लें। एक बात का ध्यान रखें, जो आप फॉर्म स्कैन करते हैं यानी कि दोनों ही फॉर्म स्कैन करने के बाद जो फाइल आप अपलोड करेंगे उसकी साइज दो एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और हाँ, यदि आपका अमाउंट पचास हज़ार या उससे ज़्यादा है तो यहाँ पे आपको निवेशक के पैन कार्ड का नंबर भरना है। और हाँ, याद रखें, यहाँ पर आप पैन कार्ड का स्कैन कॉपी भी अपलोड करें जिसका साइज पचास के बी से कम होना चाहिए। ये देखिए यहाँ पे लिखा है अपलोड करें। अब इसको हम क्लिक कर देते हैं। ये आ गया, दस्तावेज सफलतापूर्वक अपलोड किए गए, अगले चरण पर जाएं। अब देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब जो हमें इंटरफेस ये मिला है इसका स्क्रीनशॉट लेकर कस्टमर को प्रिंट करके दे दीजिए, आपका काम फिनिश।